हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका My Pharma Tips YouTube channel पर। आज हम वीडियो में Atchol cv 10 capsule के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले। Atchol cv 10 capsule का मेनली यूज हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या दूर करने में किया जाता है। आइए इस कैप्सूल के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं। ये कैप्सूल कैसे काम करती है, क्या इस्तेमाल होती है, इस कैप्सूल के क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफेक्ट है, इस कैप्सूल से जुड़े सभी सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वेल फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे हेल्थ और मेडिसिन से जुड़े वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी की ये 10 कैप्सूल की स्ट्रिप आपको मेडिकल स्टोर पर एक सौ एक रुपये में मिल जाएंगी। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। बात करते हैं इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट के बारे में। Atchol cv 10 capsule में atorvastatin I P ten M G, clopidogrel I P पचहत्तर एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद एटोरोवेस्टाटिन एक लिपिड लोअरिंग ड्रग है। यह ड्रग शरीर द्वारा कोलेस्ट्रॉल बनाने के लिए आवश्यक एंजाइम, जिसे हम H M G C O A reductase कहते हैं, उसे ब्लॉक करने का काम करता है। इस प्रकार यह खराब कोलेस्ट्रॉल मतलब एल डी एल और ट्राइग्लिसराइड को कम करता है, जिससे अच्छे कोलेस्ट्रॉल एच एल डी का स्तर बढ़ जाता है। इसमें मौजूद क्लोपिडोग्रेल एक एंटीप्लेटलेट ड्रग के क्लास में आता है, जो प्लेटलेट को एक साथ चिपकने से रोकने का काम करता है। इस प्रकार से शरीर में खून का हानिकारक थक्का बनने की संभावना कम हो जाती है। बात करते हैं इस कैप्सूल के uses के बारे में। डॉक्टर इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। इस कैप्सूल का इस्तेमाल हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर यूज करते हैं। हाई कोलेस्ट्रॉल मतलब आपके खून में एल डी एल कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है, इसे हाई कोलेस्ट्रॉल या फिर हाइपर कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। डॉक्टर इसे हाइपरलिपिडिया भी कहते हैं। डॉक्टर इसे हाई ट्राइग्लिसराइड्स की समस्या में भी यूज करते हैं। ट्राइग्लिसराइड एक तरह का फैट है जो खून में पाया जाता है। शरीर में इसका लेवल ठीक रहना ज़रूरी है। यदि इसका लेवल बढ़ता है तो आपको हार्ट प्रॉब्लम, सीने में दर्द जैसी परेशानियां नज़र आ सकती है। इस कैप्सूल का इस्तेमाल डॉक्टर स्ट्रोक की समस्या में भी यूज़ करते हैं। स्ट्रोक जिसे कभी-कभी मस्तिष्क का दौरा भी कहा जाता है, यह तब होता है जब मस्तिष्क के हिस्से में रक्त की आपूर्ति ब्लॉक हो जाती है। इस समस्या को दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस कैप्सूल का इस्तेमाल करते हैं। इसे हार्ट अटैक से बचाव करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। इस कैप्सूल का इस्तेमाल डॉक्टर शरीर में खून के हानिकारक थक्के बनने की समस्या दूर करने के लिए भी यूज़ करते हैं, जिससे आपको हार्ट फेलियर या हार्ट अटैक आने की संभावना कम होती है। इस कैप्सूल के अन्य यूज जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। आपके डॉक्टर उनके अनुभव से इस कैप्सूल का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं इस कैप्सूल के डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस कैप्सूल का डोज उनसे निश्चित कर ले।
याद रखें दोस्तों, इस कैप्सूल का dose आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल या फिर आपकी समस्या पर निर्धारित रहता है, इसलिए आप अपनी समस्या अपने doctor को बताकर इस कैप्सूल का dose उनसे निश्चित कर ले। इसे अपने मन से घर पर न ले। वयस्क व्यक्ति यानी एडल्ट ये कैप्सूल दिन में एक बार अपने doctor के सलाह के अनुसार ले सकते हैं। साइड इफेक्ट इस कैप्सूल के इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम। यदि आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको बताए कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको बताए कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने doctor से संपर्क करें। इस कैप्सूल के इस्तेमाल से आपको पेट दर्द, दस्त, अपचन, कब्ज, सिर दर्द, चक्कर आना ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकॉशन इस कैप्सूल को यूज करते समय सावधानियां। अगर आपको इस कैप्सूल के इस्तेमाल से कोई साइड इफेक्ट होता है या फिर आपको इस कैप्सूल में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आप इस कैप्सूल का यूज़ ना करें। अगर आप पहले से कोई अन्य टैबलेट, medicine ले रहे हो तो उसकी सूचना अपने doctor को अवश्य दें। इस वजह से इस कैप्सूल का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। अगर आपको लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई अन्य समस्या है तो उसकी सूचना भी अपने doctor को अवश्य दे। गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करने वाली महिलाएं ये कैप्सूल यूज करने से पहले अपने doctor की सलाह अवश्य लें। इस कैप्सूल के इस्तेमाल के पहले या इस्तेमाल के बाद अल्कोहल का प्रयोग न करें, इससे आपकी स्थिति बिगड़ सकती है। दोस्तों, अगर आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो video को लाइक करें और My Pharma Tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। उस चैनल पर आपको हमेशा medicine रिव्यूज मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.